जोहार आप सब को इंडिवर फोर्यू आप देख रहे हैं और इवलूशन आफ लाइन टीनियर्स अफ रांची डिस्टिक इंजहरखन का पार्ट वन आप अल्रडी देख चुके हैं जिसमें हम लोगों ने बात किया कि खास भंडार क्या होता है खोर्पोस टीनियर्स क्या होता है देवरी महल्स क्या होता है फ्यूडल जागीर टीनियर क्या होता है सर्भी जागीर क्या होता है पत्रादिक टीनियर क्या होता है उसके लाद फिर हम लोगों ने देखा चपूता विलेज फिर ठाकुर विलेज फिर मजियस लैंड के बारे हम देखा फिर हम लोगों ने intact खुटकटी भिलेज देखा फिर broken खुटकटी भिलेज उसी के अगली कड़े में आज हम लोग बात करेंगे भूमिहारी टेणुवर्स के बारे में कि भूमिहारी टेणुवर्स क्या देखिए endeavor for you आप देख रहे हैं और आप अगर land tenure जरकंड के देखने से interested हैं तो you may watch on regularly till end what do you mean by भुहारी tenures, भुहारी village और भुहारी lands देखिए यहाँ पर भुहारी tenures देख रहा हो तो भुहारी tenures में क्या होता है भुहारी tenures पांच तरह का होता है जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा पांच प्रकार एक है खूट भुहारी lands फिर है भूत खेता आप देखते जाएं इसमें आपको भूत भी मिलेगा और उसका बेट खेता लैंड भी मिलेगा फिर डाली कटारी फिर आपको ऐसा ओजह मिलेगा जो गाओं का रच्छा करने के लिए क्या करता है तीसका तीसरा पार्ट है पहनाई lands का चोथा है मुंडई और पाचमा है महतोई lands और इसी बीच में हम देखेंगे इस भूत खेता पाहन diamonds जो होता है उसके वी चार पार्ट है जैसे भूहिहरी भूत खेता और गारो और मर्दाना भूत खेता दे शाबली और पबलिक भूत खेता फिर अंधर भूत खेता और पहन नई का दो परकार हैं पहन लैंड जाने रहे हैं मुंड है नाम से क्लियर होगा कि पहन है मत रखेगा कि intermingle नहों जाए और आपको समझने में थोड़ा यह आ जाए और इसके बाद फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे कि प्रजली लेंड्स क्या होता है जब भूयारी का देख लेंगे तो प्रजली लेंड्स कोड कर आपको पता ही होगा कोड के फिर नएगा बैगा क क्या होता है फिर पुजार खूट क्या होता है फिर सब प्रोसे सूप प्रोसेस लोड़ा प्रोसेस बेट बिगार क्या होता है भूगत बंद क्या होता है बंगा क्या होता है इसमें से बहुत सारे चीज अगर आप यहां के लोकल होंगे तो बहुत सारे चीज छोटे-छोट definitions आपको पता होगा हम यहां कोशिज कर रहे हैं कि आपको एक छोटा सा notes tab से त्यार हो जाए और इसके सारे जो main main features हैं उसके बारे में आपको ध्यान आजाए तो चलिए सबसे पहले देखते हैं भुहियारी तीनियर्स में पहले भुहियारी भीलेज क्या होता है simple बात है देखे दोनों भासा में हैं भासा आपके जनकारी का बाधा ना हो now the word खुटकट्य और खुटकटिदार अप्सुलित only a few miserable fragments of old खुटकट्य लेंड्स of the ओरीजिनल किलेर्स of the soil have been left to their descendants as privileged tenure and these are called भुहियारी लेंड्स समझ गया होंगे भुहियारी लेंड्स मतलब जो original clear arts of soil था बस वही है और इसके बाद है मरे star absorbed as राजहांस भुहियारी के बाद जो बचा वो राजहांस और पार्टले बिदिन मजियस जिसको मजियस लेंड्स भी बोलते हैं अब देखिए आपके दिमाग में यह आ रहा होगा कि परजली लेंड्स क्यों हता है परजली लेंड्स ध्यान रखेगा तो जो भुहियारी और जमिनदारी गाउं है तमार में जो इस तरह के गाउं है भुहियारी और जमिनदारी उसको परजली लेंड्स बोलते हैं जैसे तमार प्रगना के कुछ गाउं में इंटक्ट खुटकटी प्रणाली के बिगटन के समय राजा ने अपने हिसे अब देखिए हम यह जो बोल रहे हैं यह क्या है राजा से यह जो हम बात कर रहे हैं कि राजा सभी जैसे चर्चा हुआ ना तो पिछले वीडियो में हम लोग राजास्लेंट के वारे मिल पढ़े थेतों राजास्लेंड क्या होता है कि राजास्लेंड इंटेक्ट कुंडारी खुटकर्टे भीलेज दिफिर बाद में जब ब्रोकन हुआ उसका बिघटन हुआ तो उस समय राजा अपने हिस्से कुछ एकर जमीन कबजा करने में काम्याबी हासिल किया था उसी को राजा सनाम दिया गया अब देखिए यहां पर दिख रहा होगा को करकर लेंड तो सेक्षन तीन का तेरह छोटना को टिनेंशी एक पनेश वाठ में कोरकर लेंड मेंस लेंड वाटेवर नेम लोकली नोन सच अज भावला खंडावाथ जलसासन और एरियत विच है इसे समझे ज्यादा टेक्निकल टर्म में यह तो होगया डिफिनीशन का अब सीधे आईए हिंदी के भावासा लीजिए कि कोड कर ठीक है न तो बैसा जमीन जिसको कोड कर जैसे जमीन को हल चला के ख़ते हैं बीज भूने के लिए तो बैसा जमीन और यह तो पता ही अल्रेड़ी होगा कि जहरखंड में चाबल का खेती अधिकतर होता है एक फसल ही जमी होता है मैकसिमम जगह तो लोग चाबल ही लगाते हैं तो जो जमीन को यहां के लोग हाँ लिवल करकर बांध बनाके चाबल की खेती करने के लिए कोड कर जमीन को तियार करते हैं उसको कोड कर लेंड बोलते हैं बस इतना है ध्यान रखना अफ देखिए हिंदी बे चावला, खंडवाद, जलसासन या एरियेट के नाम से जाना जाता है और जो चावल की खेती के लिए मुख रूप से कृत्रियम रूप से त्यार किया जाता है कोड कर हम लोग चावल की खेत के लिए जमीन त्यार करते हैं उसको कोड कर बोलते हैं अब देखते हैं भुहिहारी टीनिवर्स, तो भुहिहारी टीनिवर्स में क्या हुआ था कि पहले intact खुटकटी था उसके बाद खुटकटी, broken खुटकटी हो गया धीरे-धीरे, हम लोग धियान रखेंगे बार बार कि हम लोग evolution of land tenures पर रहे हैं, पिछले में जो पढ़ा उसके आगे से अभी चल रहे हैं कि intact खुटकटी फिर broken खुटकटी, broken खुटकटी के बाद क्या हुआ, कि old खुटकटी system has was totally broken down, जानी रहे हैं, बजा क्या, राजा, जागिरदार, ठीकेदार और auction purchaser जिसको जरपेशगीदार बलते हैं, बलते हुट कंद्णदेसारी के विंतर को खुटकटी घेक लिए अलून कर खुटकटी नियमें लाख टिसकेडिकीजैना कि अनॉटकjayल अरुटकरत की अरे के में यह डुटकटी के लीजम अडुटकरत में जीकेदार से लिए कुटकटी यह जाग गुटकटी परहे हुटक खतम कर दी गई, तो खुटकटी नाम ने अपना महत्य खो दिया, उनकी पैत्रिक भूमी अब क्या हुआ, या तो समझावता के कारण, या नए जमीनदारा जो उसको हड़पने में असमर्थ हो गए, उस कारण जमीन की मूल ग्राम समुधाय के कबजे में छोड़ दिया गया, लैंड सफ ओरिजिनल क्लियरर सफ लैंड, इससे भूहारी भूही का नाम दिया गया, तो दिखिएगा जैसे ही जमीन जयदा जब खरिदने का हो, बेचने का हो, तो यहाँ पर यह सब ध्यान रखना है कि भूहारी जमीन क्या होता है, अब दिखिए निक्स जो आपके सामने में दिख रहा ही है, नायगा बायगा, what do you mean by नायगा बायगा, तो हम कोशिस यह कर रहे हैं, आप समझिए, यह छोटे-छोटे बर्ड्स, जो जब पिछले कोश्चन्स 2016 वाले प्रस्ण में भी नायगा बायगा दिखा होगा आपको, तो इन छोटे-छोटे सब्दों को धि विभाजित था, और वो अभी तक भी इंटेक्ट खुटकर्टी गाउं में विभाजित था, these were the quotes of पाहन, मतलब पाहन कौन होते हैं, विलेज पृस्ट, जिसको क्या बोलते हैं, नायगा बायगा in some parts, ठीक है, राची जीले के आदिवासी ग्राम समुधाय को दो खुट यह सरगनों में विभाजित किया गया, जैसा कि अभी भी इंटेक्ट खुटकर्टी गाउं विभाजित हैं, वैसा गाउं जो इंटेक्ट रह गया, जिसको ब्रोकन नहीं कर पाया, बाहरी factors, यह पाहन गाउं के पुजारियों के खुट थे, जिसे कुछ भागों में नायगा य थे जाते हैं, ठीक है न पाहन या गाहती पुजारियों के खुट को नहेगा यह बाएगा कहते हैं, तब यह समझ लिजेगा कि जो पाहन जैसे मालेज़े कि जैररली जो पंडित जीती सब हुते हैं, बाएगा लेके आते हैं बाएग में से निकालेंगे, तो धिहान अब देखिए आपके सामने जो नेक्स दीख रहा होगा यह है पुजार खुट अब यह पुजार खुट क्या होता है in some villages particularly in the western प्रगनाज a subdivision of पाहन खुट देखिए क्या है a subdivision बस इतना है ध्यान देना है a subdivision of पाहन खुट known as पुजार खुट मतलब पुजार खुट क्या है पाहन खुट का है एक subdivision है which came into being the real पाहन देखिए अब subject to condition क्या है real पाहन अपना duty को junior branch उसके परिबार के family को delegate कर दिया कुछ गाओं में बिस्यसकर पस्चमी स्परगना में पाहन खुट की एक उप सुखा जिसे पुजार खुट के नाम से जाना जाता है यह कवस्तित में जब असली पाहन अपने कर्तब्यों को परिवार के कनिस्ट साखा को सौंप दिया अब ऐसे समझे कि पहले बड़ा सा पंडी जी पुजा कराते थे बाद में वो अपना power delegate कर दे बोले कि ठीक है यह महला तुम कराना तो इस तरह का जो करने का जो action होता है उसको पुजार खुट बोलते हैं अब देखिए उपर में दीख रहा होगा soup process अभी soup मतलब नहीं समझे कि गर्मी का दिन है चलो थोड़ा सा कुरोना को कोराम मचाते हुए soup जाके पी ले होटल में तो यह वो soup नहीं है यह super natural का soup है तो चलिए पहले देखते हैं soup process होता क्या है और इसका background क्या है the mundai and the pahnai lands are generally hereditary यह सबको पता है mundai or pahnai land hereditary होता अनुवांसिक है also the offices of mundai and pahans are ordinarily hereditary but in a few villages near the uraav country and in number of uraav villages that the office of pahan is not hereditary simple बात है प्रिस्ट भूमी है मुंडai पहनाई भूमी आमतर पर बन सानुगत होता है इसके अलावा मुंडा और pahan के करजाले भी बन सानुगत होते हैं कि अगर उनका वो मर गया तो उनका बेटा फिर pahan बनेगा फिर मुंडा उमरा तो उसके बेटा फिर लेकिन उराव देश जो उराव कंट्री है उसके आसपास का जो मुंडा गाव है यह यह कहां कि जो उराव के आसपास से उससे परभावित है वहाँ पे यह करजाले पाहन का बन सानुगत ने है जो बन सानुगत नहीं तो फिर क्या हुआ? तो फिर क्या हुआ? In such villages, an election of Pahan and his assistant is made every three years from among the members of Pahan Khut. And in some villages, even from among the Vohihaar in general, by certain well-recognized supposed supernatural process. Supernatural process है. These are principally the sub-process and Lohra process. ऐसे गाओं में, Pahan एब उनके सदस्यों का चुनाओ दिखेगा, धियान रखेगा. Pahan हर सदस्यों का चुनाओ तीन साल में होता है, Pahan Khut के सदस्यों में से. कई बार exam में यह दीख जाएगा, नहीं तो अगले exam में ही दीख जाएगा, कि Pahan और उसके सहाय का चुनाओ, Pahan Khut के सदस्यों में से कितने साल में होता है, तो तीन साल में. और कुछ गाओं में समान तोर पर भुहरों के बीच से भी कुछ बिसिस्ट मानता प्राप्त, कथित अल्लावकिक परकरिया, देखिए ही यह सूपर नेचुरल प्रोसेस, जिसको, जिसका ए आर नेचुरल हटा दीजे, तो क्या बचा? सूप प्रोसेस, देखिए सूपर नेचुरल में से, सूप बच गया, अब सूप पीने लाइक वाला नहीं है, यह सूपर नेचुरल वाला है, यह मुखता सूप परकरिया और लोड़ा परकरिया के रुप में जाना जाता है, तो यह जो चुनाव करने का तरीका है, बस सुची को, अब देखिए, टाइप польз of of bhoehari, bhoehari tenure का कितिनाboro type होता है, आपको अल्रेडी मैं बता चुका हूँ कि पांस टाइप होता है भूहियार टुनियर्स का तो सबसे पहला ये खूट भूहियारी लेंड्स खूट भूहियारी लेंड्स क्या होता है जल्दी जल्दी देखिए खूट भूहियार ये lands are heritable ये अनुभांसिक होता है transfer of such lands could not be made by an individual भूहियार without the consent of all members of the खूट इस तरह की भूमिक अहस्ता आंतरन कोई एक मतलब कोई individual भूहियार अपने सदस्यों के अनुमति के बीना नहीं कर सकता इसलिए नाम है खूट भूहियार मतलब खूट का ही लोग और सब का consent चाहिये तब जमीना आप किसी को दे सकते हैं formerly when a भूहियार डाय आप सोचिए कि अगर माल लिजे कि कोई संतान हीन मर गया और abandoned his very lands such lands were regarded as still the lands of his खूट or stripe and the headman of खूट generally distributed the lands among such members as had not enough lands with him पहले क्या होता था कि जब कोई भूहियार बिना बारिस को मर गया या अपने भूहियारी भूहिय को छोड़ दिया तो जमीन का क्या होगा तो अभी भी उसी खूट का जमीन माना जाएगा जिसमें पहले वो था और खूट मुखिया जो head होगा ये ऐसे सदस्य के बीच दिखे बहुत important है ये point कि ऐसे सदस्य के बीच भूहिय के भी बितरित करते थे जिसके पास परियाप्त भूहिय नहीं था तो ये हुआ कुट भूहियारी lands अब दिखियेगा उसका next characteristic since November 1900 only उसु फरक्षवरी मौर्गेजी ये लीजी not exceeding 7 years if in the भूगत बंध form and not exceeding 5 years in other cases are permitted November 1908 के बाद ध्यान दिजेगा उसु फरक्षवरी मौर्गेजी जो है या जो लीज पे लिया है तो उसको कितना मिलेगा 7 वरस से अधिक नहीं और अगर भूगत बंध में और अन्य मामलों में 5 साल से अधिक के नुवती नहीं ठीक है तो वो भी भूगत बंध में है अगर जो उसु फरक्षवरी मौर्गेजी है अकर मिल गया उसु फरक्षवरी पिछला बार हम अल्रेडी बता चुके है कि आप जमेन किसी को दे दिये है तो अपने पट्टे के अबधी में पट्टा धारक अब देखिए C&T Act section 3 के subclass 2 में लिखा हुआ है कि भूगत बंध क्या होता है आप सोच रहांगे भूगत बंध मौर्गेज क्या है तो transfer of interest of tenant in his tenancy for purpose of securing payment अब हिंदी में आ जाए सीधे ऐसे देखिए हिंदी में हम लोग क्या लिखते है भूगत बंध मतलब ये तब तक बंधक रहेगा जब तक ये भूगत न जाया मतलब जब तक आपका पैसा हम चुका न दे बस simple एतना ही है तब तक के लिए बंधक है जमीन तो इसमें है कि secure करना है for the purpose of securing the payment of money advanced or to be advanced by way of loan चाहे तो loan आपको already मिल चुका है या आपको loan दिया जाना है उसकी वज में ये security रहता है upon condition that the loan with all interest the salary deemed to be extinguished by the profits arising from the tenancy during the period of the mortgage देखिया भूगत बंध और उसु भरक्षवरी में क्या अंतर है आप आगे समझेंगे देखियेगा दोनों में जो अंतर है थोड़ा है आप धियान दिजेगा बिल्कुल आसानी से समझ जेगा आप देखिये हिंदी में ये section 3 subclass 2 है छोटन आकपुटिनेंसी एक्ट का अपने पट्टे की अबधी में पट्टा धारक के हित का अस्तांतरन रिन के माध्यम से दिये जाने वाले अग्रिम के रूप में दिये गए मतलब आपको हम mortgage कर दिये जमीन उससे जो उपजेगा खाईए और हमारा तब तक का जो loan है और जो interest है उसी अबधी में समाप्त माना जाएगा अब देखिये बेठ बेगार जिसको ऐसे दिख रहा होगा आपको कैसे बोलते हैं इसको common language में फ्री लेवर बेठ बेगार पहले लोग बेगारी कराता था अब जानते हैं कि जब constitution of India बना तो बेगार कांथ कर दिये गया तो अब देखिये बेठ बेगार होता क्या the holders of खुट भुहारी लैंड बेर generally required to render certain unspecified surfaces ठीक है जिसको खुट भुहारी लैंड मिला तो खुट भुहारी लैंड मिला कि आपको क्या करना है render certain specified services called बेठ बेगार ये specified service को बोला जाता है which have now been committed into cash payment beside services quit rents are also available in most villages for such lands तो खुट भुहारी धारकों को आम तोर पर कुछ बिसिस्ट सेवाओं की करने के अब सकता होती थी जिसे बेठ बेगार कहा जाता था जिसे अब नगत भुकतान में परिवर्तित किया गया है और सेवा के अलावे कुछ गाओं में quit rent भी लिया जाता था मतलब थोड़े बहुत rent अब दिखिएगा छोटनाकपुर लैंडलोड एंड टिनेंट प्रोसीडर एक्ट 1879 में पास हुआ और उसके बाद ये बेठ बेगार का जब काम कराता था कि आये फिरी का सर्विस किजिए बहले नहीं होता था गुलाम लोग सीधे समझे कि हम आपको खेद दी है आये फिरी में रोज हमारे घर का साब सफाई जो जो हम बोलेंगा काम करिए फिर चले जाए आई विल नॉट पे इभेने पैसा आट तो यू तो बाद में जब ये एक्ट बना 1879 का चोटनाकपुर लैंड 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 टीनन प्रसीडियर एक्ट तो इसमें बेठ बिगारी को मनी के रूप में परिबरतित किया गया कि आप पैसा दे सकते हैं देखिए इसका दूसरा जो भेद है भुहारी टीनियर का यह भूत खेता लैंड आप सोचिए भूत अगर खेत में दीख जाए तो रात छोड़िये दीन में लोग जमीन में दीखेगा ने लेकिन यहां पर जो हम बात करें, इस इस सेकंड कलास ओभुहारी लैंडस है यह बूत खेता बुमी दूसरे बफुआरा कि भूहारी भूमी है, अब देखिए इसका भी तीन प्रकार होता है पहला है भुईहरी भुठ खेता और प्राइबेट भुठ खेता लैन अभी ये क्या होता है इस जारं इंग्लूडड़ विद बुढ़ लैंड से पार्टिकुलर ये विशे स्कूट की भुईहरी जमीन है इच खुट में have it separate भुहियारी खेता और हर खुट का जैसे मालेज़े एक ये खुट आ रहा है उसके बाद इधर से तीन खुट है तो हर खुट का आलग-अलग separate भुहियारी खुट खेता परते खुट का अपना आलग-भुहियारी खुट खेता हो सकता है और members of one could can have no right to bear a root of another अब ये माल लिजे A का जमीन है ये B का सबका अलग-अलग खुट है C है तो A का इसमें B में right नहीं होगा B का C में नहीं होगा A का C में नहीं होगा इस तरह से और no rent on beggary is due for such land तो ये जो private भूत खेता land है इसमें कोई बेगारी नहीं होगा ठीक है अब इसका देखे दूसरा जो इसका दूसरा टाइप है ये है गारो और मरदाना भूत खेता अब लीजिए जन्नी मरदाना पहुँच गया अब तक class भूत खेता इस found only in some उराओं भीले समझ गया है community and settled periodically by the village headman with different riots आप ऐसे समझें भूमी की आदिबासी ग्राम समुदाय का संपत्ति माना जाता है और समय समय पर अलग अलग रहयतों के साथ गाओं के मुखिया द्वारा निर्धारित किया जाता है जो परतेक को एक छोटा रकम देते हैं और जिससे आवधिक पूजा और दावात का पूरा खर्च किया जाता है मतलब जो परेडुकल पूजा और फिस्टिंग होता है इसी जो जमीन का जो उपज है ऐसे समझे उससे पूरा किया जाता है and that's why the landlord receives no rent for such land जो जमीन दार होता है मालिक होता है मकान मालिक जमीन मालिक उसको कोई किराया इसके बदले जो rent लगान जो बोली हो नहीं मिलता है उस समय तो चंदा बोला जाता था next है the name मर्दाना male is applied because only and only man and no woman can take part in पूजा और फिस्ट मर्दाना नाम इसलिए उपयोग किया जाता है क्योंकि सिर्फ पुरुष कोई महिला इस बभज में हिस्सा नहीं ले सकता है तो देखे यह मर्दाना भूत खेता हुआ आप देखे तीसरा जो इसका भाग है उसका नाम इस देशावली और पॉब्लिक भूत खेता अब देखे पॉब्लिक भूत खेता क्या होता है इस लैंड इस कल्टिवेटेटे आएदर बाइद पाहन और विलिज प्रिस्ट हिमसेल्फ और बाइर रहियत वो हैब तो पे हिम रेंट फोर इट इस भूमी को खेती या तो पाहन गाओं के पुजारी या स्वेम रहियत द्वारा किये जाते हैं जिनके लिए जिन्हें इसके लिए किराया देना मतलोब रेंट देना पड़ता है वो मकान मालिक भूला ने जमीन का रेंट का बात है देन्कम डिराइव फ्रम दे क्लास अब भूत खेतालंड इस बर्ग से परापता है यह जुआ यह जुँआ ने के सम्मान में होजित त्रहबार सी कुछ सपर ख़च की जाती मतलब तीन साल में देसाली भूंगा के सम्मान में भाव्य आयौजन होता है उसी पर इस चमेन से जो आम दनी होगा उस पर खरच किया जाएगा यह देखे इसका इनफरेंस ही है कि अगर जो किराया है उसका खरच कहा हो रहा है भक्ती आवजन में हो रहा है आउनर अफ गॉड तो यहाँ पर कोई किराया नहीं मिलेगा अब दिखेगए इसका जो लास्ट है टाइब यह है एंथर भूत खेता इत फोड यह केवल कुछ राओगां पया जाता है और इसका खास क्या है इदेखे अंदर अंदर में क्या है अंदर से कहीं कोई भूत बाहर ने आजाएगा यह भूत तो है यह देखिया अंदर वाला भूत खेता मतलो घर के अंदर जो भूत है वो बाहर ने आजया ऐसे इसे तरह के खेत कुछ आत्माओं को समर्पित हैं यह कुछ आत्माओं को समर्पित है जिसे रहस्मई तरीके से ओजह या समझे भूत खेता द्वारा बुलाया जाता है जब गाओं कब बुलाया जाता है जब गाओं कुछ हापदा का सामना करता है तो अंदर के भूत खेत को बोलते हैं आप बाहर आजये धियान रखियेगा आप देखें नेक्स्ट है यह आपको अल्रेडी पता होगा पहनाई जमीन क्या होता है इस इसी को बंगा बोलते हैं इन सम विलेज सिर्फ कुछ गाओं में और इंकलूड अल्सो दर्विस लेंडिन पाहन असिस्टेंट इस लेटर बेर डिफरेंट नेम इन डिफरेंट विलेज यह पाहन यह गाओं के पुजारी द्वारा रखी गई भूमी है जिनें कुछ गा पहाँ में बगा कहा जाता है इसमें पाहन के सहाइकों की सेवा भूमी है और इसका हर गाओ में अलग अलग नाम है अब देखें पहनाई लाइन भी अलग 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 टैप का होता है आप दि लेजिए अब दिखें डाली कटारी देखें नाम itself is clear डाली कटारी डाली मतलब अगर लोकल भासी हैं तो समझ गया है पेंड के डाली ब्रांच और ट्री को बोलते हैं डाली कटारी ठीक है इस पहनाई लेंड प्रोपर एंज्वाइड वाई पाहन हिमसेल फोरिज प्रिस्टली सर्विसेज फोर भिलेज का यह पहनाई भूमी है जिसे पाहन द्वारा गाओं के समधाएं के लिए पुरोहिती सेवा के लिए कि वो पूजा पाट करवाएंगे या फिर समाज के लिए कुछ अच्छा कराएंगे तो उसके बदले यह उपहोग करते हैं और no alienation of such land by पाहन beyond the terms of which पाहन ship is binding on his success है पाहन के काज कल के बाद पाहन के काज कल के बाद पाहन ship पुली है पाहन द्वारा इस तरह की भूमी को कोया लगाओ alienate मतलब उसको transfer नहीं कर सकते किसी को दे नहीं सकते हैं उनके उत्राधिकारियों के लिए बाधिकारी है अब देखी जमीन का ऐसा नाम क्यों पड़ा from the branch branch और फे करम ट्री जानते हैं करम पूजा कितना महातपुर्न है यहां के लिए प्रकिरती का पूजा है तो करम branch डाली और फे करम ट्री cut and planted on the occasion of करम festival भूमी को करम के पेंड की साखा से ऐसा कहा जाता है जिसे करम पर्व के अवसर पर लगा जाता है तो डाली का कटारी यह हुआ अब देखे पन भरा अब अगर हिंदी भासी छेतर के होंगे तो पन मतलब पानी भरा मतलब भरा जो पानी भरेगा वो जमीन पाएगा इट इस अ सर्विस लैंड ऑफ पन भरा कॉल्ड तहालू इंसम उराओं भिलेज देखे यह भी ध्यान रखेगा कि तहालू क्या होता है अगर कभी पूछ दे तो यह पन भरा को बोलते हैं whose duty is to support water for the puja बस भक्ति के नाम पर यह चल रहा है कुछ उराओं गाओं में तहालू नाम से जाना जाता है इसे तहालू नाम से जाना जाता है यह एक सेवाभ में जिनका करता है पूजाओं के लिए पानी की अपोड़ती करना है ठीक है यह पानी भार के लाँ है तो पनभारा लैंड other service related to पनभारा लैंड are found in certain उराओं भिलेजे जैसे सुसारी खेत, सूप खेत, मुर्गी पकोवा लैंड ध्यान रखेगा these are simple words which are which में भी आस्क्रीन देख जाओं पनभारा भूमी से समद्धी तन सेवा भूमी उराओं गाओं में सेवा भूमी है जिसे सुसीरी खेत या सूप खेत मुर्गी पकोवा बोलते हैं अब देखें मुंडाई लैंड these lands of a village are held rent-free ठीक है? rent-free गाओं के मुंडा दोले इस भूमी को बिना rent के रखा जाता है या उसको hold करते हैं the landlord has no right to take position of search land नहीं ले सकते हैं at least till the lifetime of a member of मुंडा खुट मुंडा खुट जमिंदार जब तक मुंडा खुट का कम से कम जीवन काल तक ऐसी भूमे पर कभजा करने का कोई अधिकार नहीं है as we know that office of मुंडा is hereditary जैसा हम लोग जानते हैं कि मुंडा का करजाले बन सानुगत होता है मुंडा का यहां करजाले नहीं पद होगा office of the मुंडा का पद बन सानुगत है next देखिए महतोई land पता होगा it is a service land of महतो महतो का सेवा भूमे rent फिरी है बिना rent के मिलता है अब महतोँ may be dismissed अब देखिए महतोण यह बहुत महतोण point है अब महतोँ may be dismissed by the landlord कौन इसको dismiss करेगा landlord charges क्या है absolute neglect of duty duty की पूर्णू पेक्छा कर यह करते हैं तो मकान मालिक या जमींदार बोली इसको जमींदार द्वारा एक महतो को बरखास्त किया जाता है लेकिन अब बरखास्त होगा महतोई तो फिर उस जमीन का क्या होगा अब इस point को देखिए what in the event of existence of महतोगोट in the village a new महतोई is appointed from amongst the members of the महतोगोट and as such महतों लेंड वूट पास ऑन तो शच नीवली appointed महतो हिंदी में समझे लेकिन गाउ में महतोगोट के अस्थित में होने की स्थिति में अगर महतोगोट है तो महतोगोट के सदल्दस्यों में अश एक नए महतोगोट की निक्ति की जाती है और इसलिए महतों की भूमे ऐसे नए नियुक्त महतों के पास चली जाएगग। ठीक है ना तो यह आशान है अब देखे आया बेट खेता लेंड्स बेट खेता क्या होता है इसका सम फियेचर्स इंपॉर्टेंट फियेचर्स हम देखते हैं अब जमिंदार को विशेश अधिकार प्राप्ति ये भूमे माने जाती है देखेता को रेंट को रेंट फिरी दिया जाता है मतलब हम आपको जमीन दे दिये उसके बदले आप क्या करेंगे देखिये अभी जो सबसे महत्पुर्ण बात है बेट खेता का जैसे समझेए ये अब जमिंदार का मंजिया जाता प्राप्ति बात करेंगे जमिंदार को रेंडर्ण आपको रेंट आपको जमिंदार को मंजिया समझेए जमीन है उस पर आपको खेती कर देना मज यह जमीन पर खेती करके जब अच्छा उसको आप दिस्पेंस कर देगा आपको कि जब वो चाहेगा कि हम तुम्हारा ये सेवा नहीं लें तो भूमी सवाल देख लेता हैं जली-जली में In which section of CNT Act In which section of CNT छोटनाकपुर Tenancy Act उन्हें स्वार्ट The definition of कोरकर लैंड कोरकर लैंड का definition कहां है ये छोटनाकपुर Tenancy Act के section 3 के sub clause 13 में दिया गया धियान रखेगा कोरकर लैंड कोरकर क्या है कोड दिये जमीन को किस लिए चावल की खेती के लिए कोड कर जमीन तियार कर लिए that is कोरकर लैंड नेक्स देखिये An original village community in the Ranchi district in the intact Khutrati village was divided into two khuts or steps What were the khut of पाहन और village priest called उसको क्या कहा जाता है हम लोग चर्चा कर चुके नागा और बायगा just it is a type of revision try to keep in your mind these questions what is the name of supernatural देखिये आपको यहीं से answer दीख जाएगा कि अगर आप थोड़ा धियान रख रहा है soup, soup पीना नहीं है इसमें, soup को पकड़के बाकी को छोड़ देना है process What is the name of supernatural process by which election of Pahan and his assistants is made every three years देखिये यह भी धियान रखियेगा पाहन कोड़ इसको soup process और लोरहा process बोलते है soup strength for supernatural next सवाल देखिये in which section of Bengal act 6 of UNESWAT अभी यह Bengal act 6 of UNESWAT क्या है भुकुत बंध मोर्गेजीर दिभायन आप देखिये का थोड़ा सा दिमाग को जोड़ डाली UNESWAT में CNT act बना था Bengal act क्या माना जाता है जब उस समय सासन बंगाल का ही पार्ट था अपना भी हार जहर खंड सब तो जो act बनेगा उसके नाम से बनेगा जैसे अभी भी जो इंडिया में act बनता है तो हर act का एक नमबर दिया जाता है कि उस साल का यह कितना number कौन सा serial number का यह act है and in the same way it was the sixth act of 1918 तो यह section 3 का two clause में छुटनागपु टिननेशी एक्ट के section 3 के two clause में भूगत बंध मुरगज के definition दिया गया है तो बिंगाल act 6 of 1908 1908 1908 है sorry यह उनिशो आठ समझेगा नेक सवाल देखिए the services of बेट वेगार have now been committed into cash payment why we checked देखिए अभी बेट वेगार भुईारी में देख रहे थे आप भुईारी tenure के अंतरगत की बेट वेगार मना फिरी labor करना होगा आईए खटिये जाईए I will not give you even a paisa तो इसको बाद में बुला गया कि ठीक है इसके बतले आप कुछ बेट वेगार ने करेंगे आप कुछ पैसा दे दीजे वो जमीन हम आपको देंगे आप उसके बतले कुछ पैसा दे दीजे कि हमको बेट वेगारी ना करना पड़े तो यह इसको commute की च्छोट नाकपूर लाइनलोड और टीन प्रोसीडर एक्ट 1879 एन अदे आक्ट मेंट प्रोवीजन फूर कम्यूटेशन ओफ सर्विस बेठ वेगार टु मने रेंट बेठ वेगार को मने रेंट में चेंज कर दिये बस यह कनभर्ठ हो गया आज का में यह जल्दी जल्दी भुहिहारी टीनियर खतम हो गिया, अब फिर नेक्स्ट वीडियो में आप यू में बाच कि जो नेक्स्ट जो भुहिहारी एवलूशन अफ लें टीनियर सब जार खंड है, उसका नेक्स पार्ट क्या है, यू विल बेट, आई विल अपलोड द आप यू विडेयो पस्टाई है तो यू में य लाक, शेयर और सबस्क्राइब जायर खंड है उड्यू?